प्रदेश की योगी सरकार भ्रष्टाचार मुक्त शिक्षा व स्वास्थ्य मुहैया कराने के लिए सभी विभाग के अधिकारी व कर्मचारियों को आदेश दे रही है, तो वहीं महुआ एमा के एक स्कूल द्वारा सरकार के आदेशों की धज्जियां उड़ाने का मामला प्रकाश में आया है, जहां पैसे लेने और कम अंक देने के नाम पर धन उगवाई की विडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। जहां कोरोना काल में प्रदेश सरकार ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के छात्रों को विद्यालय की तरफ से ही पास करने का फरमान दिया था, जिसको लेकर महुआ एमा के मदारी स्थित कड़ेदिन सिंह स्मारक इंटरमीडिएट कॉलेज के प्रबंधक पर अच्छे अंक देने के नाम पर धन उगवाई के आरोप का वीडियो सामने आ रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में छात्र ने प्रबंधक पर जातिवाद का आरोप लगाते हुए सामान्य श्रेणी के छात्रों को अच्छे अंक देने का मामला प्रकाश में आया है, जिसमें छात्रों द्वारा ये भी बोला जा रहा है कि पैसे दिए हैं तो अच्छे अंक क्यों नहीं आए, अन्य विद्यालयों में पैसे नहीं लिए जा रहे, सिर्फ हमारे ही विद्यालय में अच्छे अंक के नाम पर पैसा वसूला जा रहा है, लेकिन आपने तो जातिवाद करते हुए अपने ही समुदाय के लोगों को अच्छे अंक दिए हैं। विरोध करने पर विद्यालय प्रबंधक धर्मराज सिंह द्वारा धमकी दी जा रही है कि एक एक बच्चे को इसका जवाब देना पड़ेगा तथा आप सबके खिलाफ मुकदमा भी पंजीकृत किया जाएगा। अब देखना यह है कि शासन प्रशासन द्वारा इस सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो का क्या कार्रवाई करती है।